नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 rti act के तहत railway में डीआरएम ऑफिस में किस प्रकार RTI लगाकर कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह केंद्र सरकार का है, इसलिए हम लोग केंद्रीय लोक सूचना पदाधिकारी के कार्यालय में RTI लगाकर संबंधित विभाग से कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ किस प्रकार railway के डीआरएम ऑफिस में कोई भी सूचना हेतु RTI लगा सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए हम लोग देखें सूचना अधिकार अधिनियम 2005 आवेदन प्रपत्र सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी PIO DRM office eastern railway Malda division. दूसरा में हम लोग अपना में पहले एक नंबर में अपना नाम लिखेंगे, दूसरे में पूरा पता लिखेंगे, तीसरे में मांगी गई सूचना दिनांक 12/9/2022 को डीआरएम ऑफिस मालदा में बिहार के भागलपुर जिले से application for issue of railway unique identity card for the person with disability दिव्यांगजन फॉर ई टिकटिंग के लिए आवेदन कितने दिव्यांग ने किया है। दूसरा, किए गए आवेदन की दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए। तीसरा, अब तक कितने दिव्यांगजनों का कार्ड बन चुका है। चौथा, नियमानुसार आवेदन देने के बाद अधिकतम कितने दिनों में कार्ड बन जानी चाहिए थी। चौ-, पांचवा, विलंब के लिए दोषी पदाधिकारी के नाम एवं पदनाम चाहता हूँ। छठा, दिनांक 12/9/2022 को किए गए आवेदन पर सभी भागलपुर बिहार के दिव्यांगजनों का कार्ड कब तक बनकर तैयार हो जाएगा, कृपया शीघ्र निबंधित डाक से सूचित करने की कृपा की जाए। चौथा, शुल्क में मैं दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर तिथि इतना से रसीद संख्या दे देंगे पोस्टल ऑर्डर का से विभाग या कार्यालय को भुगतान किया है। नोट, यदि वांछित सूचनाएं आपके विभाग कार्यालय से संबंधित नहीं है तो rti act 2005 की धारा 6(3 के तहत संबंधित विभाग या कार्यालय को स्थानांतरित कर मुझे पाँच दिनों में सूचित करें। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, पूरा पत्राचार का पता भी लिखेंगे। स्थान में जिस जगह जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, स्टेट से, उसका नाम देंगे, डेट देंगे, मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। इस प्रकार हम लोग डीआरएम कार्यालय में, railway के डीआरएम ऑफिस में भी RTI लगाकर किसी भी तरह की कोई भी सूचना ले सकते हैं।
मेरे कुछ दिव्यांग साथी बारह नौ दो हज़ार बाईस को ई टिकटिंग के लिए डीआरएम ऑफिस से कंसेशन सर्टिफिकेट के लिए आवेदन किया था। लगभग तीन माह होने वाला है, लेकिन अभी तक किसी का बन के नहीं आया था, इसलिए rti act लगाकर इसकी जानकारी ली जा रही है। आप लोगों को भी railway से संबंधित कोई भी सूचना आप चाहते हैं तो आप rti act के तहत लगाकर शीघ्र ले सकते हैं। अगर उपयोगी लगे वीडियो को लाइक अवश्य कर दें तथा एक दूसरे को इतना शेयर करें, चाहे वह फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, जो भी हो, व्हाट्सएप हो, उस पर शेयर करें, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और वो rti लगाकर railway में कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।